जय हिंद दोस्तों, आज का हमारा वीडियो का टॉपिक है railway signal light डैमेज और नोट। कहने का मतलब कि जितने भी हमारे रेलवे ट्रैक के किनारे जितने भी लाइट लगे होते हैं जो कि हमारा सिग्नल को बताता है कि कब हमारा ट्रेन को पास होना है, कब ट्रेन को रुकना है, तो वो आखिर हमारे डैमेज होते हैं या फिर डैमेज नहीं होते हैं। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल होने वाली है, तो चलिए फिर वीडियो को हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों आज के जनरेशन में हम लोग दो तरह के लैंप ज़्यादा यूज कर रहे हैं। पहला होता है हमारा इनकैंडेसेंट लैंप और दूसरा हमारा होता है एलईडी लैंप। दोस्तों ये दोनों आज के समय में हमारे घरों में काफ़ी ज़्यादा उपयोग किए जाते हैं। दोस्तों अभी आपके मन में सवाल आएगा कि हम लोग यहाँ पर रेलवे के लाइट के बारे में जान रहे थे, तो फिर इसके बारे में क्यों जान रहे हैं? तो दोस्तों आप इसके बारे में समझ जाएंगे तो यहाँ पर रेलवे लाइट के बारे में भी समझ जाएंगे। तो दोस्तों इनकैंडेसेंट लैंप होता है वो हमारा कुछ इस प्रकार से होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि हमारा यहाँ पे फिलामेंट होता है, ठीक है दोस्तों, जबकि एलईडी जो होता है वो हमारा लाइट इमिटिंग डायोड होता है। ये एक प्रकार का हमारा सेमीकंडक्टर डिवाइस होता है और ये हमारा दो मटेरियल से मिलाकर बनाया जाता है। एक मटेरियल हमारा होता है पी टाइप मटेरियल होता है, दूसरा हमारा एन टाइप मटेरियल होता है, ठीक है दोस्तों। इसको जब हम लोग सप्लाई देते हैं यहाँ पे डीसी सप्लाई, तो क्या होता है कि ये इसमें हमारा होल होता है, इसमें हमारा नेगेटिव चार्ज होता है, तो ये दोनों जब आपस में टकराते हैं तो क्या होता है कि यहाँ पे हमारा लाइट निकलता है, मतलब कि प्रकाश देता है। उसी तरह दोस्तों इसमें जो हमारा लाइट होता है वो क्या होता है कि इसमें जब हम लोग सप्लाई देते हैं एसी सप्लाई, तो यहाँ पे क्या होता है कि ये वायर जो है ये हमारा टंगस्टन, ये हमारा गर्म होता है, ठीक है। और गर्म होकर क्या होता है कि वो हमारा हीट भी देता है और लाइट भी देता है। दोस्तों ये गर्म होने के कारण क्या होता है कि इसका लाइफ पे असर पड़ता है, मतलब कि किसी भी चीज़ को अगर आप ज़्यादा बार बार गर्म कर रहे हैं, ठंडा कर रहे हैं, तो क्या होता है कि उसका लाइफ पे असर पड़ता है। उसी प्रकार से दोस्तों इसका जो टंगस्टन होता है, ये वायर होता है, इस पर भी हमारा असर पड़ता है, जिसके कारण क्या होता है कि इसका लाइफ छोटा होता है। ये ज़्यादा ज़्यादा दोस्तों दो या तीन महीना चलेगा, अगर आपका किस्मत सही रहा तो आठ आठ महीना से लेकर एक साल तक भी ये हमारा बल्ब चल जाता है। वहीं दोस्तों अगर हम लोग एलईडी की बात करें तो ये हमारा उतना गर्म नहीं होता जितना हमारा ये इनकैंडेसेंट लैंप होता है। ये दोस्तों गर्म होता है लेकिन बहुत कम गर्म होता है, इसके मुकाबले अगर बात करें तो नाक बराबर ये गर्म होता है। तो इसका जो दोस्तों लाइफ है वो काफ़ी ज़्यादा हमारा इंक्रीज हो जाता है। अब दोस्तों थोड़ा सा इसका सप्लाई के बारे में हम लोग समझ लेते हैं। तो दोस्तों ये जो बल्ब होता है इसको हम लोग एसी सप्लाई पे ऑपरेट करते हैं और एसी सप्लाई से दोस्तों जानते हैं कि ये हमारा कभी भी जो वोल्टेज होता है वो हमारा कांस्टेंट नहीं होता है, कभी कभी इसका वोल्टेज फ्लक्चुएट करता है तो कभी ज़्यादा कभी कम होते रहता है। इस तरह से इस पर हमारा ज़्यादा असर पड़ता है, ठीक है दोस्तों। जबकि दोस्तों ये जो हमारा जो एलईडी बल्ब होता है इसको हम लोग डीसी वोल्टेज पे ऑपरेट करते हैं और इसका जो वोल्टेज होता है वो हमारा रेटेड वोल्टेज इसको बोलते हैं। मतलब कि अगर ये हमारा दो वोल्ट पे दे रहा है तो इसको हम लोग दो वोल्ट पे ही चलाएंगे तो इसका लाइफ काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। और दो वोल्ट से लेकर इसको हम लोग पाँच वोल्ट तक ऑपरेट करते हैं। और दोस्तों ये क्या होता है कि डीसी में हमारा एकदम कंटिन्यूअस सप्लाई होता है, किसी भी प्रकार का हमारा यहाँ पे फ्लक्चुएशन नहीं होता है, जिसके कारण क्या होता है कि इसका लाइफ काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे एक मेन पॉइंट और ऐड करता हूँ कि इसका जो हमारा इंटेंसिटी होता है, मतलब कि इसको जो दूर से हम लोग देखते हैं वेवलेंथ जो होता है वो हमारा उतना अच्छा नहीं होता, इसका वेवलेंथ छोटा होता है। वहीं दोस्तों जो हमारा एलईडी होता है इसका तीव्रता हमारा काफ़ी ज़्यादा होता है, मतलब इसका जो वेवलेंथ होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। तो इसको क्या होता है कि हम लोग एलईडी को जो हमारा जलता है उसको हम लोग दूर से देख सकते हैं इजीली, वो हमारा दूर से दिखाई पड़ जाता है। तो दोस्तों रेलवे में और क्या चाहिए कि कोई भी चीज़ हमारा दूर से ही पता चल जाए कि हाँ वहाँ पे हमारा सिग्नल रेड है या ग्रीन है या येलो है। तो दोस्तों इन सब जानकारियों की मदद से आपको पता चल गया होगा कौन सा लाइट हमारा अच्छा होता है। अब मैं एक मिनट के अंदर में आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों रेलवे में हमारे एलईडी लाइट लगाई जाती है जिसका तीव्रता काफ़ी ज़्यादा होता है और ये हमारा काफ़ी दूर से ही दिखाई पड़ जाता है। और दोस्तों इसका लाइफ काफ़ी ज़्यादा होता है। ऐसा नहीं है कि एलईडी हमारा ख़राब नहीं होता, ये भी हमारा ख़राब होता है, लेकिन इसका जो लाइफ है वो काफ़ी ज़्यादा होता है, मतलब कि तीन साल, चार साल, पाँच साल इस तरह से चलता है तब वो खराब होता है। और दोस्तों एक चीज़ और बता देता हूँ कि ये जो हमारा वहाँ पे जो सिग्नल में जो लाइट लगा रहता है वो हमारे बहुत सारे एलईडी को मिलाकर लगाया रहता है। ऐसा नहीं रहता कि वहाँ पे एक दो एलईडी रहता है, उसमें बहुत सारे एलईडी मतलब कॉम्बिनेशन रहता है एलईडी का। अगर मान लीजिए कि एक या दो एलईडी हमारा खराब भी होता है तो इससे किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होगा, इसको हम लोग बाद में रिपेयर कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। और दोस्तों सबसे मेन एडवांटेज यह है कि ये हमारा दो वोल्ट से लेकर पाँच वोल्ट के बीच में ऑपरेट होता है, मतलब कि ये बिजली काफ़ी ज़्यादा हमारा सेव करता है। तो अब दोस्तों आपको पता चल चुका होगा कि railway में जो हमारा सिग्नल लाइट होते हैं वो हमारे ख़राब क्यों नहीं होते हैं। दोस्तों इससे रिलेटेड फिर भी किसी भी प्रकार का आपके मन में सवाल रहता है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उस पर अगला वीडियो बना दूंगा। और अगर आप इलेक्ट्रिकल से जुड़े रहना चाहते हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो चाहते हैं तो आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए बोलते रहिए जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगली वीडियो में।